नमस्कार दर्शकों, क्या आपने ऋषि दधीची का नाम सुना है? ऐसा पुराणों में लिखित है कि जब वृत्तासुर ने अपनी तपस्या से ब्रह्मा जी से वरदान ले लिया कि उसकी मृत्यु किसी भी धातु के सूखे या गीले हथियार से नहीं हो सकती, और इसी वरदान के कारण उसने स्वर्ग पर कब्जा कर लिया, तो देवताओं के पास केवल एक ही विकल्प था, जो कि थे ऋषि दधीची। ये विकल्प इसलिए थे क्योंकि इनकी हड्डियां लोहे से भी कठोर थीं और आपको पता ही है कि अस्थियों को धातु में नहीं गिना जाता। तो उस समय इंद्र ऋषि दधीची से उनकी अस्थियां मांगने आए और उन्होंने इस बड़े उद्देश्य के कार्य के लिए अपने प्राणों को त्याग कर अपनी अस्थियों का बलिदान कर दिया। ठीक ऐसा ही बलिदान और त्याग हमें वर्ष 1929 में दोबारा देखने को मिला। तो चलिए आज आपको भारत के आधुनिक दधीची यानी जतिन्द्रनाथ दास से मिलने का एहसास कराते हैं। Jatinda का जन्म 27 अक्टूबर 1904 को बंके बिहारी दास और सुहासिनी दास के यहाँ ब्रिटिश इंडिया के कोलकाता में हुआ था। ये शुरू से ही तेज बुद्धि के व्यक्ति थे, इसीलिए इन्होंने मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण कर ली थी। ये शुरू से ही देश को आजाद कराने की गतिविधियों में सक्रिय रहते थे, इसलिए इन्होंने अपने स्कूली जीवन में ही अनुशीलन समिति को ज्वाइन कर लिया था। अनुशीलन समिति बंगाल के युवाओं का एक संगठन था जो कि देश को आजाद कराने के लिए और सामाजिक गतिविधियों के लिए क्रांति का पक्ष लेता था। उस समय ये गांधी की विचारधारा से भी काफी प्रभावित थे, तो इन्होंने 17 साल की उम्र में ही 1920 में गांधी द्वारा चलाए गए आंदोलन असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। लेकिन चौरा चौरी कांड के बाद गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। साल 1925 में जब ये बंगबंधु कॉलेज से बीए कर रहे थे, तब इनके राजनीतिक गतिविधि के कारण इन्हें जेल भेज दिया गया। उस समय एक विश्व स्तरीय नियम था कि सभी देशों की जेलों में दो प्रकार के कैदी हुआ करते। एक ऐसे कैदी जिन्होंने कोई अवांछनीय अपराध किया था, जैसे चोरी, डकैती, मर्डर इत्यादि। ऐसे कैदियों को राक्षसी बुद्धि माना जाता था और उन्हें सुधार के लिए कड़ी से कड़ी सजा दी जाती थी। और दूसरे प्रकार के कैदी ऐसे हुआ करते थे जो अपनी राजनीतिक गतिविधि के कारण जेल में आए थे। ऐसे कैदियों को पढ़ा लिखा समझा जाता था, समझा जाता था कि इन्हें पता है हम क्या कर रहे हैं, और इन्हें उच्च श्रेणी में रखा जाता था। इन्हें कई प्रकार की सुविधा दी जाती थी, जैसे अच्छा भोजन, किताबें, लिखने के लिए पत्र इत्यादि। लेकिन इन्होंने जेल में देखा कि राजनीतिक कैदियों के साथ ऐसा कुछ नहीं किया जा रहा था, उनके साथ बड़ा ही दुर्व्यवहार किया जा रहा था। Jatinda एक प्रतिज्ञावादी व्यक्ति थे, यानी एक बार जो ठान लेते थे उसे करके ही रहते थे, बिना उसके परिणाम के बारे में सोचे। तो इन्होंने जेल में हो रहे इस दुर्व्यवहार के प्रति भूख हड़ताल शुरू कर दी।
यह भूख हड़ताल 20 दिनों तक चली और 20 दिनों के बाद जेल के सुपरिंटेंडेंट ने इनसे माफी मांगी, तब जाकर इन्होंने अपनी भूख हड़ताल या व्रत को तोड़ा। इन्होंने सचिंद्र नाथ सान्याल से बम बनाना सीखा। कुछ समय पश्चात Jatinda को गांधी के विचारों और कांग्रेस की हकीकत का पता चला तो इन्होंने देश की आज़ादी के लिए क्रांति के मार्ग को उचित समझा और इसीलिए इन्होंने क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी HSRA को ज्वाइन कर लिया। इन्होंने HSRA के कई मेंबर्स को बम बनाना सिखाया। साल 1915 में डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट आया, जिसके अंतर्गत पुलिस को काफी अधिकार दे दिए गए और उन्हें स्वतंत्र कर दिया गया कि पुलिस किसी को भी कहीं भी बिना किसी सबूत के केवल शक के आधार पर गिरफ्तार कर सकती है। इसके कुछ सालों बाद पब्लिक सेफ्टी बिल आया, जिसके द्वारा केवल और केवल भारतीय जनता को लूटा जा रहा था। इन दोनों बिलों के विरोध में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने, जो कि HSRA के ही मेंबर्स थे, उन्होंने संसद में बम फोड़े और अपनी गिरफ्तारी दे दी। इनकी गिरफ्तारी के बाद इनके अन्य साथियों की तलाश शुरू कर दी गई और कुछ समय पश्चात अन्य साथियों जैसे सुखदेव, जयगोपाल, Jatinda और सभी को गिरफ्तार कर लिया गया। इन सब के विरुद्ध लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस चलाया गया। इसी समय के दौरान जब ये जेल में थे तो इन्होंने देखा कि जो वहां पर ब्रिटिश कैदी थे उनको काफी सुविधा दी जा रही थी, जैसे अच्छा खाना, साफ कपड़े, पढ़ने के लिए किताबें, अखबार आदि। लेकिन भारतीय कैदियों के साथ बहुत ही बड़ा दुर्व्यवहार किया जा रहा था। सड़ा गला भोजन, वर्षों से न बदले गए कपड़े, न ही किताबें, न ही पुस्तकें, न ही कुछ भी। तो इसी के विरोध में इन सभी क्रांतिकारियों ने भूख हड़ताल करने का निश्चय किया। जतिन्द्रनाथ दास तो पहले से ही प्रतिज्ञावादी व्यक्ति, उन्होंने भी 13 जुलाई 1929 को भूख हड़ताल शुरू कर दी। यह भूख हड़ताल काफी समय तक चली। यह हड़ताल कोई छोटी मोटी हड़ताल नहीं थी, यह उस समय की काफी लंबी हड़तालों में से एक थी। इस भूख हड़ताल के दौरान Jatinda केवल पानी ग्रहण करते थे। पुलिस ने इनकी भूख हड़ताल को तोड़ने का काफी प्रयास किया। इनके हाथ पैरों को पकड़ के इनके मुंह में जबरदस्ती खाना ठूसा जाता था, नलियों द्वारा दूध पिलाया जाता था, लेकिन फिर भी इन्होंने हार नहीं मानी और भूख हड़ताल को ऐसे ही चलने दिया। यहाँ तक कि पुलिस ने इनके पीने के पानी तक में मिलावट कर दी। जब Jatinda को यह पता चला तो उन्होंने पानी ग्रहण करना भी छोड़ दिया। इसकी वजह से इनकी सेहत पर काफी गहरा प्रभाव पड़ा था। धीरे धीरे इनकी शरीर की ऊर्जा खत्म सी होने लगी थी और इसी भूख हड़ताल के चलते 13 सितंबर 1929 को Jatinda ने मौत को गले लगा लिया। हालांकि इन सभी की हड़ताल का असर ब्रिटिश सरकार पर काफी गहरा पड़ा था। यहाँ तक कि वायसराय को भी इनकी मांगें माननी पड़ी थी और इसके बाद सभी क्रांतिकारियों ने भूख हड़ताल को समाप्त कर दिया। इनकी मृत्यु के बाद इनके शरीर को कोलकाता ले जाया गया, जहां सुभाष चंद्र बोस ने इनका अंतिम संस्कार किया। सुभाष चंद्र बोस ने इनकी इसी बलिदान के कारण भारत का आधुनिक दधीची कहा था। वास्तव में इनका योगदान भारत इतिहास में कभी न भुलाए जाने योग्य है और मैं चाहता हूं कि इस योगदान के बारे में हर कोई जाने। मैं चाहता हूं Jatinda के बारे में हर कोई भारतीय जाने। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।